Hello दोस्तों, देखिए आज हम लोग बात करेंगे Bsc ag seven semester examination 2021 का, यानी कि प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करेंगे silviculture and Agroforestry का, बिकॉज कल आपका पेपर होना है। तो पहले इस वीडियो को देख लें ताकि काफ़ी क्वेश्चन आपके जो है प्रीवियस ईयर के जो पेपर होते हैं उनसे फंस जाते हैं, ठीक है। तो इस पेपर को हम लोग सॉल्व करेंगे। आ, और जैसे कि आपका silviculture and Agroforestry, जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि हमने पिछले वीडियोस में आपको काफ़ी इसके बारे में नॉलेज या जानकारी प्रोवाइड करा दी थी, ठीक है। लगभग तीन या चार वीडियो में ही आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दिया था, ठीक है, जितना भी आपका इम्पोर्टेंट था। तो यदि वो वीडियो नहीं देखे हैं प्लीज़ देख लें, उसकी प्लेलिस्ट हम आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें जो आपका पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है वह है कि भारत में परंपरागत कृषि वानिकी प्रणाली का संबंध है। भारत में related to traditional agroforestry system in India. अब देखिए ऑप्शन में आपको झूमिंग खेती दिया हुआ है, टोंगिया दिया हुआ है, होम गार्डन दिया हुआ है। देखिए इसमें जो हो सकता है वह आपका उपरोक्त सभी हो सकता है मेरे हिसाब से, बिकॉज लेकिन इसका सही आंसर क्लियर नहीं है, क्योंकि मैंने इसको जहाँ पर भी सर्च किया तो जब मैंने इसको क्लियर किया तो वहाँ पर भी इसका नेट पे या गूगल पे भी सही आंसर नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो आप देख लेना, जहाँ से हो सकता है किसी सोर्स में आपको मिल जाए तो क्लियर कर लेना इस क्वेश्चन को। तो इसका मेरे हिसाब से ऑप्शन उपरोक्त सभी होगा, ठीक है। देखिए दूसरा क्वेश्चन है कि वनवर्धन सुधार के लिए मुख्य संघटक है, यानी कि basic component treatments of all silviculture system. इसका जो आपका सही आंसर है वह आपका देखिए देखभाल भी होता है, पुनर्जनन यानी कि रीजनरेशन आपने पढ़ा होगा, और हार्वेस्टिंग। तो ये सभी आपके सही है, option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ तिलहन से संबंधित नहीं है। तिलहन, तिलहन से संबंधित नहीं है यानी कि ऑयल सीड क्रॉप नहीं है। तो कौन सा, देखिए अजेडिरेक्टा इंडिका यानी कि नीम, बॉम्बिक्स सीबा, मधुका इंडिका और स्लेचेरा ओलेसा। इसमें से जो आपका सही आंसर है वह है आपका बॉम्बेक्स सीबा। क्या है? बॉम्बेक्स सीबा है। अगला क्वेश्चन है फॉरेस्ट लैटिन भाषा के किस शब्द से लिया गया है? तो फॉरेस्ट शब्द जो है वह लैटिन भाषा के फॉरेस्ट शब्द, फॉरेस्ट शब्द यानी कि ऑप्शन सी। चौथा क्वेश्चन है option C is the राइट आंसर फॉरेस्ट शब्द से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका कि बीज द्वारा प्राकृतिक पुनर्जनन निर्भर करता है। तो बीज द्वारा प्राकृतिक पुनर्जनन निर्भर करता है बीज की उत्पत्ति, बीज परिक्षेपण, बीज अंकुरण और उपरोक्त सभी पर। ठीक है, तो ये जो है आपका option D is the right answer, उपरोक्त सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधा नहर किनारे लगाने योग्य नहीं है। प्लीज़ इस क्वेश्चन को क्लियर कर लेना, राइट ऑप्शन इज क्लियर नहीं है। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन है कि जल की अधिक खपत करने वाले पौधे कहलाते हैं, हाइड्रोमॉर्फिक कहलाते हैं, बिकॉज हाइड्रो का मतलब ही जल होता है, तो हाइड्रोमॉर्फिक कहलाते हैं। कृषि वानिकी के वर्गीकरण का एक प्रकार है, तो कृषि वानिकी के वर्गीकरण का संरचनात्मक, क्रियात्मक और सामाजिक आर्थिक, ये सभी आपके यानी कि उपरोक्त सभी ऑप्शन सही होगा, option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है आपका, वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है। तो वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है 1950 से। कब से? 1950 से मनाया जाता है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुनरुत्पादन का आंतरिक कारक है। निम्नलिखित में से कौन सा पुनरुत्पादन का आंतरिक कारक है, यानी कि आपने रीजनरेशन पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ वीडियो देख लेना पहले के, तो उसमें पिछले वीडियोस में आपको हमने बताया है कि जितना भी आपका आ, आ, आंतरिक कारक होते हैं और आपके बाह्य कारक होते हैं उनमें क्या क्या उनकी जो है कौन से फैक्टर उनमें काम करते हैं। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ एक बार देख लें। ठीक है, तो इसमें यदि हम बात करें आपके आंतरिक कारक या फिर बाह्य कारक के बारे में, तो वो होगा आपका, वो क्या होगा, आंतरिक कारक और बाह्य कारक। तो आंतरिक कारक में आपका दसवां question option C is the right answer, यानी कि अंकुरण क्षमता। देखिए हम आपको थोड़ा सा बता दें यहीं पर, आंतरिक कारक का मतलब होता है कि बीज में जितने भी आपके आंतरिक कारक होते हैं, और बाह्य कारक का मतलब होता है क्लाइमेटिक फैक्टर्स। जितने भी क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते हैं, सॉइल होती है, तो ये सभी बीज पर या फिर रीजनरेशन पर बाह्य बाह्य रूप से प्रभाव डालते हैं। ठीक है, और आंतरिक कारक में आपके बीज के अंदर की जितने भी आपके फैक्टर्स होते हैं वही आंतरिक कारक होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका देखिएगा क्या है कि प्रथम वन नीति की संकल्पना पास हुई। प्रथम वन नीति की संकल्पना पास हुई उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ चौरानवे से। कब से? अठारह सौ चौरानवे से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका कि इकोसिस्टम शब्द किसने दिया था? इकोसिस्टम शब्द किसने दिया था? तो इकोसिस्टम शब्द जो है वह आपका एजी टेंसले ने दिया था। किसने दिया था? एजी टेंसले ने दिया था। अगला है आपका पौधों की ऊंचाई मापने हेतु किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो पौधों की ऊंचाई मापने हेतु, पौधों की ऊंचाई मापने हेतु हम लोग हाई, हाई इसवोमीटर का प्रयोग करते हैं। Option B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन संशोधन अधिनियम लागू हुआ था। भारतीय वन संशोधन अधिनियम लागू हुआ था उन्नीस सौ यानी कि चौदह का बी यानी कि उन्नीस सौ सत्ताईस में, ठीक है, तो उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। अब देखिए हम आपको एक चीज़ बता दें कि जितने भी आपके वन से रिलेटेड जितनी भी आपकी पॉलिसीज़ हैं वन से रिलेटेड, या फिर जो भी आपकी नई रिपोर्ट आई है स्टेट फॉरेस्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार सत्रहवीं रिपोर्ट है, उसको एक बार क्लियर कर लेना, एक बार देख लेना, ठीक है, बिकॉज यहाँ से क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है कि पेड़ को जमीन की सतह से दो मीटर की ऊंचाई से काट देने के उपरांत उस स्थान से नए तने व किल्ले निकल आते हैं, कहलाता है, क्या कहलाता है? तो जैसे आपने देखा होगा कि आ, जब हम लोग क्या करते हैं, पेड़ की, पेड़ को जमीन की सतह से काट देते हैं, बिल्कुल ज़मीन की सतह से काट देते हैं ना, तो उसे तो हम कहते हैं जैसे पाँच से छः सेंटीमीटर की ऊंचाई से काटते हैं तब तो हम उसे कह देते हैं कॉपसिंग, ठीक है। लेकिन जब हम उसे चार से पाँच फीट या दो से, दो मीटर की ऊंचाई दी जा रही है तो उसे हम लोग पोलार्डिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे हम लोग पोलार्डिंग कहते हैं, ठीक है। तो पोलार्डिंग में सिर्फ इतना ही होता है कि पोलार्डिंग में जो भी हम करते हैं, पोलार्डिंग जिन भी वन वृक्षों की की जाती है उसमें एक लाभ होता है कि जितने भी आपके ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं उनसे बचाने के लिए पोलार्डिंग की जाती है। बिकॉज जैसे ही उसमें नए टेलर्स निकलते हैं तो जो आपके ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं वह उसको ग्रेज कर जाते हैं, मतलब चर जाते हैं कॉपसिंग में, कॉपसिंग के केस में, बिकॉज वह निचले स्तर से की जाती है। और जब आ, वही हम दो मीटर की ऊंचाई से करेंगे तो इतनी हाइट किसी भी ग्रेजिंग एनिमल्स की नहीं होती है, ठीक है। जैसे आपकी बकरी हो गई, दो मीटर की हाइट उसकी नहीं होती है, ठीक है। तो उसको वह जब चर नहीं पाएगी तो हमारा जो वनवृक्ष है वह क्लियर आपका बना रहेगा, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन है, पॉपुलर का संबंध किस फैमिली से है? पॉपुलर का संबंध किस फैमिली से है? सैलिकेसी फैमिली से है। किससे है? सैलिकेसी फैमिली से है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है टीक का वानस्पतिक नाम। तो टीक का वानस्पतिक नाम टेक्टोना ग्रैंडिस होता है। क्या होता है? टेक्टोना ग्रैंडिस होता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पुनर्जनन नहीं है? तो निम्नलिखित में से आपका कॉपस जो, कॉपस जो है या कॉपसिंग जिसे हम कह देते हैं या कॉपासिंग कह देते हैं, तो वह जो है आपका प्राकृतिक पुनर्जनन मतलब कि नेचुरल रीजनरेशन ना होकर के वह आपका आर्टिफिशियल रीजनरेशन है। आर्टिफिशियल रीजनरेशन में कहीं ना कहीं ह्यूमन का इंटरवेंशन होता है, जबकि नेचुरल रिजनरेशन में ह्यूमन का इंटरवेंशन कहीं भी नहीं होता है, और जब हम कॉपसिंग करते हैं तो वह मनुष्य या ह्यूमन के द्वारा ही की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन वन उत्पादक की भूमिका नहीं है। वन उत्पादक की भूमिका नहीं है तो वन एवं पारिस्थितिकी सुरक्षा, यह जो है एक आपके वन उत्पादक की भूमिका नहीं है। अगला क्वेश्चन है, वे पौधे जिनकी ऊंचाई सामान्यतया एक मीटर से अधिक नहीं होती, वे पौधे जिनकी ऊंचाई सामान्यतया सामान्यतया एक मीटर से अधिक ऊंची नहीं होती, सदैव हरे तथा कोमल बने रहते हैं, कहलाते हैं हर्ब या साग कहलाते हैं। हमने पिछले वीडियोस में बताया भी है कि हर्ब क्या होते हैं, ट्री क्या होते हैं, इनके क्या-क्या इनकी ऊंचाई होती है, तो इन चीज़ों के बारे में हमने आपको बताया है। प्लीज़ वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लेना, ठीक है, क्योंकि पिछली बार क्वेश्चन हर्ब से पूछा गया था, तो इस बार हो सकता है कि आपके ट्री से पूछ लिया जाए या कोई और टर्मिनोलॉजी उसमें जो है यूज़ कर ली जाए, तो प्लीज़ एक बार क्वेश्चन को देख लेना, ठीक है, वीडियो देख लेना। अगला क्वेश्चन है कि ऐसे पौधे जिनको बोने के बाद पौधे की ऊंचाई सामान्यतया एक मीटर होती है कहलाता है, तो कहलाता है क्या कहलाता है? सैपलिंग कहलाता है। क्या कहलाता है? सैपलिंग कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जो है वह है कि ऊर्जावान बहुउद्देशीय पौधे मुख्यतया ग्रहण किए जाते, ग्रहण किए जाते हैं क्या? तो इसका जो आपका राइट ऑप्शन है वह है आपका ऑप्शन सी, यानी कि नीम और महुआ। क्या होगा? नीम और महुआ होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, अ, अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में कृषि वानिकी प्रणाली अपनाई जाती है। तराई मतलब आपका होता है तराई एरिया, ठीक है, तराई एरिया में जैसे आपका इसमें क्या होता है, स-, सुबबूल प्लस गेहूं, इसको आप लोग एक बार, एक बार क्लियर कर लेना। तराई रीजन में क्या हो सकता है? सुबबूल गेहूं, ठीक है, यूकेलिप्टस प्लस धान, पॉपुलर प्लस गन्ना और आपका बेर प्लस अरहर, इसको एक बार क्लियर कर लेना, ठीक है। अ, इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है, प्लीज़ एक बार क्लियर कर लेना। चौबीसवां क्वेश्चन है कि पौधे एवं घासों का संयोजन कहलाता है। पौधे एवं घासों का संयोजन कहलाता है, तो पौधे एवं घासों का संयोजन सिल्वी पास्चर, सिल्वी पास्चर, ठीक है। जहां पर भी आपको पौधे मतलब ट्री मिल जाए तो जब फॉरेस्ट की बात हो तो सिल्वी है, और पास्चर की बात हो जाए तो आपके घास की बात, ग्रासलैंड की बात हो जाए तो वहाँ पर पास्चर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने आपको बताई हैं, सिस्टम जितने भी हैं वह आपको बताए हुए हैं, तो प्लीज़ एक बार देख लेना, ठीक है, वीडियो प्लीज़ एक बार देख लेना। भारत में कुल वन क्षेत्र आच्छादित है, भारत में कुल वन क्षेत्र आच्छादित है। अब देखिए 2021 की जो रिपोर्ट है वह अभी लागू हुई है, लगभग आपके दो महीने पहले, ठीक है, दो महीने नहीं बल्कि तीन महीने पहले, ठीक है। और ये जो है आपकी शायद जनवरी के लास्ट में, और ये जो पेपर हुआ था ये पिछली बार हुआ था। यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन इसके हिसाब से, वैसे हम इसका थोड़ा डाटा आपको बता दें कि टोटल फॉरेस्ट कवर जो है वह इंडिया में इक्कीस पॉइंट सेवन वन प्रतिशत है, ठीक है। और टोटल ट्री कवर जो है वह आपका टू पॉइंट नाइन वन प्रतिशत है, ठीक है। दोनों को यदि हम जोड़ दें तो आपका टोटल जाता है आपका चौबीस पॉइंट छः दो प्रतिशत, ठीक है, चौबीस पॉइंट छः दो प्रतिशत। अब इसमें पूछा क्या गया है, फॉरेस्ट कवर। तो फॉरेस्ट कवर पूछा गया है तो इक्कीस पॉइंट सात एक परसेंट है। अब इक्कीस पॉइंट सात एक परसेंट के हिसाब से यदि ऑप्शन को चूज किया जाए तो ऑप्शन ए जो है वह राइट होगा, क्योंकि उसके पास वाला जो ऑप्शन है वह बाईस ही है, ठीक है, तो इसे ही हम चूज करेंगे। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, टोंगिया खेती का रूपांतरित रूप है। टोंगिया खेती का रूपांतरित रूप है क्या है, झूमिंग खेती है। क्या है, झूमिंग खेती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि पेड़ों के आवरण विकास के लिए कौन सी स्थापत्य कला का प्रयोग करते हैं? पोलार्डिंग का, पोलार्डिंग का यानी कि सॉरी पोलार्डिंग का एक सेकेंड, लॉपिंग, प्रूनिंग, पोलार्डिंग, इसमें जो है आपका उपरोक्त सभी यानी कि ऑप्शन डी जो है वह सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है वह है आपका शेल्टर बेल्ट से आप क्या समझते हैं? तो जो आपकी देखिए दो टर्म होते हैं, एक होता है शेल्टर बेल्ट, विंड ब्रेक, दोनों हमने आपको वीडियो में बताए हुए हैं शेल्टर बेल्ट और विंड ब्रेक के बारे में। शेल्टर बेल्ट जो बनाए जाते हैं वह आपके पौधों या झाड़ियों से बनाए जाते हैं, और विंड ब्रेक में हम किसी भी ऐसे स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं जिससे हवा का मूवमेंट या हवा की जो विंड वेलोसिटी जो होती है उसको हम रिड्यूस कर सकें, ठीक है। अब इसमें ऑप्शन देख लीजिए, वायु से भूमि की ऊपरी परत को संरक्षित करना करता है, वायु गति से क्षरण, बेल्ट फॉर ट्री या इनमें से कोई नहीं। तो 28 का सी, 28 का सी ऑप्शन सही होगा, बिकॉज बेल्ट बना देते हैं हम किसकी, ट्री की, ठीक है। तो ये जो है option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कटीले वन पौधे पाए जाते हैं। कटीले वन पौधे पाए जाते हैं कैसे, कैसे होते हैं, स्कैटर्ड होते हैं। कैसे होते हैं, छितरे हुए, स्कैटर्ड होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उष्णदेशीय वर्षा वन क्षेत्रों में वर्षा प्राप्त होती है, कितनी वर्षा प्राप्त होती है, 200 सेंटीमीटर से अधिक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वानस्पतिक फैलाव अधिक होता है। तो भारत में वानस्पतिक फैलाव जो है वह अधिक होता है कहाँ पर, उष्णदेशीय पतझड़ी वन, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि भारी वर्षा वाले क्षेत्रों जैसे पश्चिमी घाट, आइसलैंड समूह और असम के ऊपरी क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो 32 का सी ऑप्शन राइट होगा। अगला क्वेश्चन, भारत के किस क्षेत्र में सदा सदा हरित वन यानी कि एवरग्रीन प्लांट पाए जाते हैं, एवरग्रीन ट्री पाए जाते हैं? तो 33 का डी यानी कि असम में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भौगोलिक प्रतिशतता के आधार पर सबसे अधिक वन किस राज्य में पाए जाते हैं? तो सबसे अधिक वन जिस राज्य में पाए जाते हैं उसका नाम है मध्य प्रदेश। किसके आधार पर? परसेंटेज वाइज। तो परसेंटेज वाइज जो है वह आपका परसेंटेज वाइज मध्य प्रदेश ना होकर के मिजोरम होगा, सॉरी परसेंटेज वाइज जो है वह आपका मिजोरम होगा, ठीक है। और आपका एरिया वाइज वह आपका एमपी होगा, ठीक है, एरिया वाइज एमपी होता है और परसेंटेज वाइज जो है वह आपका मिजोरम होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सुरक्षित एवं संरक्षित वन का संबंध है। तो सुरक्षित एवं संरक्षित, सुरक्षित एवं संरक्षित वन का संबंध है स्थायी वन प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, अवर्गीकृत वन मुख्य रूप से पाए जाते हैं। तो अवर्गीकृत वन जो है समस्त उत्तर पूर्व क्षेत्र और गुजरात का क्षेत्र दोनों में पाए जाते हैं। अगला है आपका निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक वन हैं? तो सबसे अधिक वन हैं तो वह आपके मध्य प्रदेश में होंगे। सबसे अधिक वन पूछे जाएं तो आपके मध्य प्रदेश में होंगे, बिकॉज एरिया वाइज ज़्यादा पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन की शुरुआत की थी। चिपको आंदोलन की शुरुआत की थी। तो देखिए चिपको आंदोलन की यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो आपका शुरुआत की थी सुंदरलाल बहुगुणा ने। किसने की थी? सुंदरलाल बहुगुणा ने की थी। अब जब सुंदरलाल बहुगुणा ने की, अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन में कोई सुंदरलाल बहुगुणा आपको दिखाई दे रहे हैं क्या? कोई सुंदरलाल बहुगुणा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सुंदरलाल बहुगुणा नहीं है तो यहाँ पे option D is the right answer होगा, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन का संबंध है किससे है? प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, वन पौधों की नई प्रजातियों का विकास करना, भारतीय जंतु सर्वेक्षण या फिर वन संरक्षण। तो इसका जो आपका राइट ऑप्शन होगा option D is the right answer, one संरक्षण, बिकॉज चिपको आंदोलन में सुंदरलाल बहुगुणा ने वन को, वन के कटाव को रोका था, वनों के कटाव को रोका था। जिस जिस पेड़ को काटने जाते थे उस पेड़ से वह चिपक चिपट जाते थे, ठीक है। तो जब वह चिपक जाते थे इसीलिए इसका नाम रखा गया चिपको आंदोलन। क्या नाम रखा गया? चिपको आंदोलन, ठीक है। तो इसमें option D is the right answer, one संरक्षण होगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ नहीं है? तो परकुपाइन जो है वह आपका एक पेड़ नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वन का महत्व है? निम्नलिखित में से कौन वन का महत्व है? तो वन का महत्व है आपका, देखिए, भोजन, शेल्टर बेल्ट, जल, औषधि की उपलब्धता, मृदा क्षरण को रोकना, बाढ़ को रोकने के लिए। तो उपरोक्त सभी option D is the right answer.
इकतालीस का डी जो है वह राइट होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, टोंगिया शब्द लिया गया है, कहाँ से लिया गया है? टोंगिया शब्द जो लिया गया है वह वर्मा से लिया गया है। कहाँ से? वर्मा से लिया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस आप सभी को पता होगा कि विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है कहाँ पर? तो वह है आपका झांसी में। अगला क्वेश्चन, भारतीय चारागाह एवं घास भूमि अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो कहाँ पर है? 45 का सी झांसी में स्थित है। विश्व वानिकी दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 21 मार्च को। कब मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो अंतर्राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान नैरोबी केन्या में स्थित है। अगला है विधिका खेती का संबंध है, तो विधिका खेती का संबंध पेड़ों की तेज चढ़ बढ़ने वाली प्रजातियों के बीज बीच जो खाली पड़ी जगह में शस्य फसलों को उगाना विधिका खेती या एले क्रॉपिंग के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो एले क्रॉपिंग में क्या होता है, जो दो दो वन वृक्ष होते हैं उनके बीच में जो इसे हम गलियारा खेती भी कहते हैं, तो जो बीच में जो गली सी बनी होती है उसमें जब हम खेती करते हैं, कोई भी एग्रोनॉमिकल क्रॉप्स को हम ग्रो करते हैं, तो वही आपका एले क्रॉप्स होता है। ठीक है, तो 48 का B is the right option. अगला क्वेश्चन वन, निम्नलिखित में से गांव की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, ईंधन चारा एवं फल, ईंधन चारा एवं खनिज, ईंधन चारा एवं शेल्टर बेल्ट, तो फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 49 का ए बिल्कुल सही होगा, ईंधन का भी प्रयोग करते हैं, चारा का भी प्रयोग करते हैं और गांव के लोग जो है इससे फल की भी प्राप्ति कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भूमि क्षरण को रोकता है, तो भूमि क्षरण को रोकता है, क्या रोकता है? आ, अधिक चराई, अधिक चराई तो भूमि क्षरण को बढ़ावा देती है। वनीकरण, वनोन्मूलन या वनस्पति को हटाना, तो वनीकरण यानी कि जब हम एफॉरेस्टेशन करते हैं तो वन क्षरण को रोकते हैं। Option B is the right answer. ठीक है, आ, उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, और वह है कि वनोन्मूलन संबंधित कहलाता है। ठीक है, इसमें सही दिख नहीं रहा है, देख लेना। वनोन्मूलन संदर्भित जैसा पेपर मुझे जो है सेंड किया गया उसी हिसाब से, एक सेकंड, वनोन्मूलन संदर्भित करता है, क्या संदर्भित करता है? तो इसमें जो है 51 का ए, वनों की अनुपलब्धता। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वनोन्मूलन मुख्यतया कम करता है, क्या कम करता है?
तो बावन का सी यानी कि वर्षा। उसके बाद पेड़ों की अधिक मात्रा में कटाई कहलाता है। पेड़ों की यदि हम अधिक मात्रा में कटाई करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? तो जब पेड़ों की हम अधिक मात्रा में कटाई करते हैं तो उसे हम कहते हैं डिफॉरेस्टेशन या फिर वनोन्मूलन। क्या कह देते हैं? वनोन्मूलन, ठीक है। जब हम पौधों को लगाते हैं तो उसे हम एफॉरेस्टेशन कह देते हैं, जब कटाई करते हैं तो डिफॉरेस्टेशन, और जब हम काटने के बाद पुनः उन्हें लगाते हैं तो फिर हम उसे रिफॉरेस्टेशन के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों टर्म आप याद रखना। अगला क्वेश्चन है आपका, आ, अगला क्वेश्चन क्या है, वन सेकेंड, निम्नलिखित में से कौन नई वानिकी विकास है? कौन सी नई वानिकी विकास है? तो चौवन का ए यानी कि वैज्ञानिक वानिकी। कौन सी वैज्ञानिक वानिकी यानी कि साइंटिफिक फॉरेस्ट्री। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन झूमिंग खेती का अंग नहीं है? तो झूमिंग खेती का अंग जो है वह है आपका राख को मिलाकर बीज बोना। क्या करना? राख को मिलाकर बीज बोना। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि सबसे अच्छे वन होते हैं संरक्षित वन। कौन से वन? संरक्षित वन, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, कृषि उद्यान चारण प्रणाली का संबंध है तो फसल प्लस फल प्लस चारा। अगला क्वेश्चन, ऐसे वृक्ष या झाड़ियों की कतार जो वायु के बहाव की गति को कम करता है कहलाता है, तो वह कहलाता है आपका अट्ठावन का सी, ए और बी दोनों, यानी कि वायुरोधी पट्टियां और आवास बेल्ट, ठीक है। सामाजिक वानिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया सामाजिक वानिकी उनसठ का डी, उनसठ का डी बेस्ट बॉय, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वनवर्धन क्या है? वनवर्धन यानी कि silviculture क्या है? तो स्थापना, विकास और पुनर्जन, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो ये जो है आपका उपरोक्त सभी इज द राइट आंसर. और साठ का, साठवें क्वेश्चन का ऑप्शन डी जो है वह आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा पेपर, ठीक है। पिछले वीडियोस के अपेक्षा इस वीडियो में आपको हमारी जो एनर्जी लेवल है काफ़ी कम लग रही होगी, बिकॉज काफ़ी समय से आ, थोड़ा सा मेडिकल प्रॉब्लम है, आ, थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए, और वीडियो भी काफ़ी अच्छी तरीके से हम नहीं बना पा रहे हैं। तो आई होप कि जल्दी से थोड़ा सा यदि हम रिलीफ होंगे तो जो है आपको जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड कराई जाएंगी। यूपी कैटेट के बारे में भी सोच रखा है और आपका एएफओ के बारे में भी सोच रखा है, तो प्रॉपर आपकी बोर्ड पे जैसे पहले क्लासेस चलती थी वैसे ही आपकी क्लासेस कंटिन्यू कराई जाएंगी, ठीक है। तो पहले आपको सभी को बेस्ट ऑफ लक। कल के पेपर के लिए हम आपको शाम को आ, जो है इसका रिवीजन भी करा देंगे, पूरा पेपर जो भी आपका सिलेबस है उसका एक बार रिवीजन करा देंगे। आप डोंट वरी, परेशान ना हो, तीस मिनट या पैंतीस मिनट में आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा, परेशान ना हो, ठीक है। तो आप कल पेपर दे के आइए, फिर हमें बताइए कि पेपर कैसा गया, ठीक है। तो आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।